हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में लॉ ग्रेजुएट्स के लिए गवर्नमेंट फर्टिलाइजर कंपनी इफ्को में निकली trainee legal की लेटेस्ट वैकेंसीज के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देंगे। तो दोस्तों, ऐसी ही लॉ रिलेटेड यूजफुल वीडियोस को पाने के लिए जल्दी से वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर गवर्नमेंट की जो फर्टिलाइजर कंपनी है इफ्को, इसमें जो है लॉ ग्रेजुएट्स के लिए trainee legal की वैकेंसीज निकली हुई हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन को आप कहाँ से और कैसे डाउनलोड करेंगे। तो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है W W W dot I F F C O dot in. इसको, इस पे जब होम पेज पे जाएंगे, जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, ये इसी वेबसाइट का होम पेज ओपन हुआ है। तो इसमें आप सबसे ऊपर देखेंगे रिक्रूटमेंट नोटिस ऑप्शन आ रहा है। इस नोटिस पर क्लिक करेंगे तो क्लिक करते ही आपके पास नोटिफिकेशन मिल जाएगा और उस नोटिफिकेशन trainee legal के, क्योंकि यहाँ पर देखिए दोस्तों, जो ट्रेनी की वैकेंसीज हैं वो डिफरेंट टाइप की निकली हुई हैं। तो आपको जो नोटिफिकेशन डाउनलोड करना है trainee legal का डाउनलोड करना है। तो दोस्तों, अगर इसमें आपको नहीं ढूंढ पाते हैं तो आपको हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक में उपलब्ध करा देंगे, उस लिंक के माध्यम से भी आप इस नोटिफिकेशन को प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए थोड़ा नोटिफिकेशन को डिटेल से जान लेते हैं। दोस्तों, आपके सामने स्क्रीन पर गवर्नमेंट फर्टिलाइजर कंपनी इफ्को अर्थात Indian farmers fertiliser cooperative limited के द्वारा जारी ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। तो दोस्तों, इनका जो ऑफिस है वो न्यू दिल्ली स्थित है। तो यहाँ पर जो आपकी ट्रेनिंग की ट्रेनिंग होनी एक प्रकार से जो trainee legal की वैकेंसीज को जिनको पोस्टिंग मिलनी है तो वो मिलेगी आपको इन्हीं के न्यू दिल्ली ऑफिस में। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर लॉ ग्रेजुएट्स के लिए trainee legal की वैकेंसीज निकली हुई हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि जो है इसकी क्वालिफिकेशन क्या मांगी गई है। तो आपके पास लॉ डिग्री होनी चाहिए, चाहे वो थ्री ईयर की लॉ डिग्री हो या फिर फाइव ईयर की लॉ डिग्री हो, मिनिमम सिक्सटी परसेंट मार्क्स आपके लॉ डिग्री में होने चाहिए, तभी आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। दूसरा है एज लिमिट की बात करें तो मैक्सिमम यहाँ पर थर्टी ईयर्स एज होनी चाहिए, इससे अधिक एज है तो आप अप्लाई नहीं कर पाएंगे। और यहाँ पर देखिए जो एज काउंट होगी फर्स्ट मार्च 2022 से काउंट होगी। और दोस्तों यहाँ पर आपको जो ट्रेनिंग है, ट्रेनिंग पीरियड में आपको जो ट्रेनिंग मिलेगी वो उसमें आपको थर्टी सिक्स थाउजेंड का स्टाइपेंड मिलेगा। और यदि आप एक सक्सेसफुल ट्रेनी होते हैं, मीन्स आपका जो ट्रेनिंग पीरियड है बहुत अच्छा रहता है, तो आपको यहाँ पर असिस्टेंट legal की जॉब भी मिलेगी और वो जॉब आपकी परमानेंट जॉब होगी। और इसका जो सीटीसी होगा इस जॉब का नाइन लाख पर एनम का होगा और इसका जो पे स्केल होगा फोर्टी थाउजेंड से लेकर के सेवेंटी फाइव थाउजेंड का, जो कि बहुत ही अच्छा होगा। इसके अलावा जो दूसरी बहुत सारी सुविधाएं मिलती हैं वो भी आपको यहाँ पर मिलने वाली हैं। तो दोस्तों इसको देख लीजिए कि जो है लास्ट डेट क्या होगी अप्लाई करने की, तो तीन अप्रैल 2022 से पहले पहले आपको अप्लाई कर देना होगा। एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो यहाँ पर कोई भी फीस आपको नहीं पे करनी है, पूरी तरह से फ्री है, लेकिन अप्लाई आपको ऑनलाइन ही करना होगा। ऑनलाइन अप्लाई करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको उपलब्ध करा देंगे। उसके अलावा देखिए लास्ट में लिखा लिंक फॉर एप्लीकेशन, ये जो आगे लिंक दिया हुआ है इसी लिंक पर क्लिक करके आप ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं इसी नोटिफिकेशन में, जो नोटिफिकेशन आप डाउनलोड करेंगे। तो दोस्तों यहाँ देखिए ये एक प्रकार से जो है बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है लॉ ग्रेजुएट्स के लिए जो फ्रेशर्स हैं, क्योंकि फ्रेशर्स के लिए ऐसे चांसेस बहुत कम आते हैं। यहाँ नंबर ऑफ वैकेंसीज को इन्होंने ओपन नहीं किया है, लेकिन कम से कम जो है आठ से दस वैकेंसीज होने की संभावना है।
क्योंकि जो है यहाँ ट्रेनी होंगे, ट्रेनी में से ही इनको सेलेक्ट करना होगा। और देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो है जो सक्सेसफुल ट्रेनिंग आप कर लेते हैं, जब आपको जॉब दी जाती है तो उससे पहले आपसे बॉन्ड भी भराया जाएगा और उस बॉन्ड के आधार पर ही आपको यहाँ पर जॉब करने का चांस मिलेगा। आप यहाँ पर ऑनलाइन सारी डिटेल्स फिलअप कर देंगे। और सिलेक्शन प्रोसीजर की बात करें तो पहले ऑनलाइन टेस्ट होगा, फिर उसमें जो सिलेक्ट कैंडिडेट होंगे उनका इंटरव्यू होगा, इंटरव्यू के बाद आपका मेडिकल चेकअप होगा। मेडिकल चेकअप में जो फाइनल सेलेक्टेड कैंडिडेट्स होंगे उनको जॉब करने का चांस मिलेगा। बहुत बहुत धन्यवाद।